दोस्तों, मूंगफली खाने से ऐसे फायदे होते हैं जो बादाम, अंडे और मांस खाने से भी नहीं मिलते हैं। बस आप मूंगफली खाने का यह सही तरीका जान लीजिए। मूंगफली में protein, healthy fat, fibre, potassium, phosphorus, magnesium, calcium, sodium, iron, zinc, vitamin B three, vitamin E, vitamin B one, vitamin B six, vitamin B two और विटामिन बी नाइन होता है। मूंगफली खाने से आपका दिल मजबूत होता है। मूंगफली में मोनो अनसैचुरेटेड फैट और पॉली अनसैचुरेटेड फैट होती है जो दिल के लिए बहुत अच्छी होती है। यह फैट नसों के अंदर जमा नहीं होती और नसों को अंदर से बंद होने से बचाती है। मूंगफली कोलेस्ट्रॉल कम करती है और नसों के अंदर तथा दिल के अंदर पैदा हुई सूजन को घटाती है। मूंगफली में magnesium, niacin, copper, oleic acid और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो दिल की बीमारी होने से बचाते हैं। हर रोज 46 ग्राम मूंगफली खाने से दिल की बीमारी होने का खतरा कम होता है। मूंगफली खाने से आपके गाल ब्लैडर में पथरी नहीं बनती। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गाल ब्लैडर में बनने वाली ज्यादातर पथरी कोलेस्ट्रॉल से बनती है और मूंगफली खाने से कोलेस्ट्रॉल कम होता है, इसीलिए मूंगफली खाने से गाल ब्लैडर में पथरी नहीं बनती। मूंगफली खाने से कैंसर से बचाव होता है। मूंगफली में पाए जाने वाले आइसोफ्लेवन्स, रेस्वेराट्रॉल और फिनोलिक एसिड आंत के कैंसर से बचाते हैं। मूंगफली खाने से ब्रेस्ट कैंसर, गैस्ट्रिक कैंसर और एसोफेगल कैंसर होने का खतरा भी कम होता है। मूंगफली खाने से पुरुषों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन की समस्या ठीक होती है। मूंगफली में एर्जिनाइन नाम का एसेंशियल अमीनो एसिड होता है जो पुरुषों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन को ठीक करता है। मूंगफली खाने से आपका ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल रहता है। मूंगफली का ग्लिसमिक इंडेक्स कम होता है, इसलिए यह ब्लड शुगर लेवल को नहीं बढ़ाती है। मूंगफली खाने से आपका वजन कंट्रोल में रहता है। मूंगफली में हेल्दी फैट, प्रोटीन और फाइबर होता है, जिसकी वजह से यह वजन कम करने में सहायक होती है। मूंगफली खाने से कभी भी वजन नहीं बढ़ता है। मूंगफली खाने से बाल झड़ने बंद हो जाते हैं। मूंगफली में सभी अमीनो एसिड्स और प्रोटीन होते हैं जो बालों की ग्रोथ के लिए जरूरी होते हैं, इसीलिए मूंगफली का लगातार सेवन करने से बाल झड़ने बंद हो जाते हैं। मूंगफली गर्भवती महिला के लिए बहुत अच्छी होती है क्योंकि मूंगफली में बायोटिन होता है जो गर्भावस्था के दौरान महिला के लिए बहुत जरूरी होता है और मूंगफली में फॉलेट होता है जिसे खाने से गर्भ में पल रहे बच्चे में रीढ़ की हड्डी का कोई भी विकार पैदा नहीं होता। मूंगफली में थायामिन होता है जो हार्ट, मसल्स और नर्वस सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन ज्यादातर लोग यह नहीं जानते कि मूंगफली को कैसे खाना चाहिए। मूंगफली को हमेशा कच्चा खाना चाहिए। कच्ची मूंगफली खाने से ही मूंगफली के सभी फायदे मिल पाते हैं, लेकिन खाने से पहले इसे भिगोना भी जरूरी होता है। इसलिए एक मुट्ठी कच्ची मूंगफली को छिलके समेत ही पानी में भिगो दें। इसे रात भर भीगा रहने दें। सुबह इसका पानी निकाल दें और इस मूंगफली को छिलके समेत ही खा लें। आपको इस मूंगफली को खाली पेट खाना है, लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसे खाने से आधा घंटा पहले तक चाय नहीं पीनी और इसे खाने के आधा घंटा बाद तक भी चाय नहीं पीनी, नहीं तो इसके फायदे कम हो जाएंगे। अब आपके लिए एक सवाल, क्या इस वीडियो को देखने से पहले आपको मूंगफली के इतने सारे फायदों के बारे में पता था और क्या आपको मूंगफली खाने के सही तरीके के बारे में पता था? जरूर बताएं।